चाहे भारतिय सेना हो या फिर अन्य देश की सेना जवानों का जीवन अत्यंत कटिन और अनुशासन पूर्ण होता है ये बात हम सभी जानते हैं उन वीर जवानों को देश की रक्षा के लिए हर समय खुद को तैयार रखना पड़ता है और यही कारण है कि उन्हें मूल नियम और उच भावना में रहना जरूरी होता है साथ ही इसके उन्हें फिट रहना भी काफी जरूरी होता है हम सभी जानते हैं कि हमेशा फिट रहने वाले जवानों को शराब की बोतलों पर भारी छूट मिलती है वैसे तो शराब सेहत के लिए नुकसान दे मानी जाती है और इस इस वज़े से सराब को सेना के जवानों के लिए प्रतिबंद किया जाना चाहिए लेकिन यहां तो जवानों को सराब पर भारी चुट दी जाती है सेना में सराब बैन ना होने का पहला प्रमुक कारण है हम सभी जानते हैं कि सेना को बहुत मुश्किल परस्थितियों में देश की रक्षा का काम करना पड़ता है ठंडी से ठंडी जगा पर भी वो सीमा पर खड़े रहते हैं ऐसी जगों और परतीतियों में सराब सेना को गर्म रहने और जीवित रहने में मदद करती है दूसरा प्रमुकारन सेना के जवानों को अपने परिवारों से दूर रहना पड़ता है जब वे जादा वेस्त नहीं होते हैं तो खाली समय में उन्हें अकेला पन महसूस होता है सराब पीने से उन्हें इस खाली समय को गुजारने में मदद मिलती है तीसरा प्रमुकारन जब ब्रिटिस का सासन भारत पर था तब उनकी सेना में भी एक परमपरा थी जिसके तहट हर अधिकारी और सेना का जवान एक निस्चित मातरा में सराब का सेवन करेगा बस यही परमपरा भारते सेना में भी आ गई चौथा प्रमुकारन जब सेना में किसी नए जवान की भरती होती है तो उसका स्वागत करने के लिए सभी को सिमित मातरा में शराब पीना होता है इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलिये गया होगा सेना में शराब को बैन क्यों नहीं किया जाता और वहीं सिविलियन्स के लिए शराब को हानी कारक क्यों बताया जाता है तो दोस्तो जल्द से जल्द इस वीडियो को शेर कर दीजे उन तक जो इस तत्य को नहीं जानते हैं और जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है तो प्लीज जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक दे दे और जल झाल झाल